जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Jai Ho Study के इस प्लेटफॉर्म पे। यूपी सीरीज़ जो हमारा चल रहा है उसमें अब हम तीसरे वीडियो के साथ आपके सामने मौजूद हैं। तीसरे वीडियो में जैसा मैंने आपको बताया था कि बुंदेलखंड के बारे में हम लोग देखेंगे, तो बुंदेलखंड के बारे में इतना कुछ है जानने समझने के लिए कि एक वीडियो में उसे कंप्लीट कर पाना संभव नहीं था, इसीलिए दूसरे दो दो वीडियोस आपके लिए लाए जाएंगे। तो तीसरा और चौथा वीडियो दोनों ही वीडियो बुंदेलखंड को डेडिकेटेड होगा। अब देखिए, इसमें बुंदेलखंड का जो आप ये हिस्सा देख रहे हैं, मैप देख रहे हैं, इसमें हम कौन-कौन से ज़िले को आज देखेंगे। झांसी के बारे में देखेंगे, ललितपुर के बारे में देखेंगे, चित्रकूट धाम के बारे में देखेंगे, चित्रकूट धाम जो कि चित्रकूट ज़िले में मौजूद है उसे देखेंगे, और थोड़ा सा हमीरपुर के बारे में देख लेंगे। तो अगला जो वीडियो आएगा उसमें हम जालौन को देख लेंगे, महोबा को देख लेंगे और बांदा को देख लेंगे। और अगर इसमें भी कुछ रह जाएगा तो उसे भी अगले वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं झांसी से। तो झांसी में हमारे पास जानने के लिए क्या है कि जो झांसी का किला है, जैसे कि हमें पता है कि रा-, रानी लक्ष्मीबाई जी जो झांसी की रानी थी, उनकी अठारह सौ सत्तावन के बारे में हमें पता है कि किस तरीके से उन्होंने युद्ध लड़ा। जब हम हिस्ट्री को भी लेके समझेंगे यूपी के अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को लेके, तो एक, एक उस वीडियो में फिर से हम इन टॉपिक के बारे में ध्यान से देखेंगे। अभी के लिए आप ये समझिए कि जो झांसी में किला है, झांसी का किला है, उस झांसी के किले को राजा बीर सिंह जी ने, बीर सिंह देव जी ने बनवाया था सोलह सौ सत्रह में। तो सोलह सौ सत्रह में अगर आप मुगल काल से देखने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, तो उस समय जहांगीर थे गद्दी पे। सोलह सौ आठ से लेके सोलह सौ अट्ठाईस तक आपका जहांगीर थे, अट्ठाईस से अंठावन के बीच में फिर आपके, आ, शाहजहां थे, और फिर अंठावन से सोलह सौ अंठावन से सत्रह सौ सात हमें पता है कि वो औरंगजेब का समय था। तो सोलह सौ तेरह में जब गद्दी पे बैठे हुए थे मुगल एम्पेरर कौन, आपके जहांगीर, तब यहाँ पर झांसी का किला बनाया था राजा बीर देव सिंह जी, अ, राजा बीर सिंह देव जी ने। अच्छा, ये झांसी का किला की नींव यहाँ से रखी गई थी। झांसी का एक प्राचीन नाम भी है, सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी में उसे बत-, बोला जाता था, वो नाम है बलवंत नगर। तो अगर मान लीजिए क्वेश्चन घूमकर इस तरीके से आता है कि कौन सा ऐसा शहर है यूपी का जिसका नाम प्राचीन काल में, मतलब पहले के समय में बलवंत नगर भी रह चुका है, तो वो आपका आंसर झांसी हो जाएगा। ये इस किले के बारे में अगर आपसे पूछ दिया जाए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर एक लाइन आपसे दे दिया जाए स्टेटमेंट में, और दूसरा लाइन या पहला लाइन इस किले के ओरिजिन से, जो ये शुरुआत है, किसने बनवाया था, नींव रखी थी, इसके बारे में दे दिया जाए, तो आप यहाँ से उस चीज़ को रिलेट कर लीजिएगा, अब आपके लिए मुश्किल नहीं होनी चाहिए। झांसी में एक और चीज़ क्या है, झांसी जो शहर है वो आपका दो नदियों के बीच में बसा हुआ है। एक तो आपका बेतवा नदी है, तो देखिए झांसी की ये लोकेशन है, यहाँ से ऐसे कहीं बेतवा नदी जाती है और यही बेतवा नदी आगे जब हमीरपुर में जाती है तो यमुना के साथ उसका संगम हो जाता है। तो देखिए हमीरपुर के बारे में जब हम दो पॉइंट देखेंगे तो उसमें एक पॉइंट ये भी है कि बेतवा नदी और यमुना नदी इधर से आती हैं, इन दोनों के, इन दोनों का संगम जो है वो हमीरपुर जिले में होता है। ठीक है, तो झांसी में आप देख सकते हैं कि एक तो नदी है, झांसी शहर जो है एक तो बेतवा नदी के किनारे बसा हुआ है और दूसरा है आपका पहुंज नदी। तो पहुंज और बेतवा इन दोनों नदी के बीच में, इन दोनों नदी के किनारे आपका झांसी बसा हुआ है। अब झांसी में एक और चीज़ हम क्या देखेंगे कि अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पहले डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स जो कि लॉर्ड डलहौजी ने लाया था, तो डलहौजी ने जो लाया था वो था व्यपगत का सिद्धांत, यानी कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, जिसके नियम यही था आपका कि राजा का अपना अगर पुत्र नहीं है, उन्होंने किसी को गोद लिया है, दत्तक पुत्र जिसे हम कहते हैं, तो उसे हम उसका उत्तराधिकारी मानने से मना कर देंगे और उस राज्य को अपने अधीन ले लेंगे, वो फिर ब्रिटिश एम्पायर का हिस्सा हो जाएगा। तो देखिए, ये जब झांसी को इस डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत कब्जा किया गया था, एनेक्स किया गया था, लिया गया था, तो ये सा, साल था अट्ठारह सौ चौवन, ठीक है, लॉर्ड डलहौजी ने ये लिया था। अब हम देखते हैं कि कुछ महत्वपूर्ण बांध भी हैं, डैम्स भी हैं आपका झांसी पे, उसको देखने की कोशिश करते हैं। एक आपका है पारिछ बांध, ये पारिछा बांध, ठीक है, पारिछा बांध एक आपका है। पारिछा बांध के बाद ये डैम बहुत फेमस है, सुकवा दुकवा डैम, जो पिछले साल भी ये न्यूज़ में था। आप एक बार ये देखिएगा कि सुकवा डुकवा डैम को कितने साल हो गए हैं, तो इससे आपको ये पता चल जाएगा कि कब ये बनाया गया था। इसको देखना जरूरी इसलिए भी हो जाता है क्योंकि अभी भले ही भले ये करंट का हिस्सा नहीं है, लेकिन ये विश्व धरोहर जो आपका ग्लोबल हेरिटेज का स्टेटस मिला था इसको, तो सुकवा डुकवा डैम के बारे में आपको दो तीन लाइन लिखनी है, जैसे कि कब बनाया गया था, ग्लोबल हेरिटेज स्टेटस यानी ये जो विश्व धरोहर का जो स्टेटस है ये कौन देता है। ये दो तीन लाइन आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। पिछली बार भी जो मैंने कुछ आपसे चीज़ें पूछी गई, पूछी थी उसमें काफ़ी सारे लोगों ने बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स दिया। तो इसी तरीके से आप लोग भी पार्टिसिपेट करिए, आपका भी नॉलेज बढ़ेगा और ये सब बाकी जो चीज़ें हैं, जो सवाल हैं, इनको जानने में नॉलेज तो बढ़ेगा ही और प्रोत्साहन भी मिलता है कि आपका पार्टिसिपेशन इतना अच्छा हो रहा है। तो सुकवा डुकवा डैम ये जो बांध है ये आपका झांसी में है। और तीसरा बरुआ सागर, फिर एक क्वेश्चन आपके लिए कि ये जो बरुआ सागर है, देखिए ये बरुआ सागर बांध जो है वहाँ पे एक बहुत बड़ा बरुआ सागर ताल है, झील है, उस पर बना हुआ है। आप ये बताइए कि ये बरुआ सागर बांध किसने बनवाया था? तो दो प्रश्न आपके लिए, सुकवा डुकवा डैम के बारे में आपको चीज़ें लिखनी है कि कब ये बांध बना था और ये जो ग्लोबल हेरिटेज स्टेटस है, विश्व धरोहर का जो स्टेटस है, ये कौन देता है, यूनेस्को देता है या कोई और संस्था देती है। और दूसरा प्रश्न उत्तर ये देना है कि बरुआ सागर बांध जो है, जो कि बरुआ सागर झील पे बना हुआ है, ठीक है, ये किसने बनवाया था बांध को, ठीक है। ये दो चीज़ें आप जरूर देखिएगा और कमेंट सेक्शन में इसका जवाब दीजिएगा। एक सवाल कोई और आगे होगा तो वो भी आपसे बता देंगे।
और हमारे और हमें क्या जानने को मिलेगा इसमें, तो ये मोटा मोटी आपको झांसी के बारे में इतना कुछ जानने को मिलता है। दो महत्वपूर्ण संस्थाएं हैं केंद्रीय स्तर की, रिसर्च इंस्टीट्यूट या अनुसंधान केंद्र संस्थान इसको आप बोल लीजिए, वो भी आपका झांसी में मिलता है। और ये आपको क्वेश्चन में हमेशा घूम फिर के देखने को मिलता है। कौन से वो दो संस्थान है? एक आपका है एग्रो, ये central agro forestry research institute, मतलब कृषि वानिकी अनुसंधान संस्थान है, ठीक है, केंद्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान संस्थान है जो कि झांसी में मिलता है। इसलिए देखिए थोड़ा सा ये इसको घास टाइप कैसे दिखा दिया मैंने और ये ग्रीन कलर से कर दिया ताकि आपको लगे कि कुछ ग्रीन पर्यावरण इन्वायरमेंट से रिलेटेड है, ठीक है। दूसरा आपको देखने को मिलेगा Indian grassland and fodder research institute, तो यानी कि घास से ही चीज़ें जुड़ी हुई जो भी संसार ये है आपका अनुसंधान है उसी से जुड़ी हुई यहाँ पे संस्था आपको देखने को मिलेगी केंद्रीय स्तर की। तो ये है आपका Indian grassland and fodder research institute, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं भारतीय चरागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान। तो ये दोनों महत्वपूर्ण राष्ट्रीय स्तर के जो संस्थान है वो आपको यहाँ झांसी में देखने को मिलेंगे। और ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि हम लोगों ने देख लिए हैं। प्रश्न यहाँ से आने के पूरे पूरे चांस रहते हैं और कई सारे तो प्रश्न आए हुए हैं इन तथ्यों पर। चलिए झांसी को देखने के बाद अब हम आते हैं नीचे ललितपुर के बारे में। ललितपुर का पता है आपको, पिछली वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि तीन हिस्सा तो ये इसका मध्य प्रदेश से घिरा हुआ होता है। ललितपुर के बारे में हम क्या जान सकते हैं? ललितपुर के बारे में सबसे पहले हम देखते हैं वाटरफॉल, जलप्रपात के बारे में देखते हैं कि कौन कौन से जलप्रपात जो महत्वपूर्ण जलप्रपात है वो यहाँ मिलते हैं। एक आपका चूवन वाटरफॉल है, चूवन जलप्रपात। एक आपका कनकदड़ू, ठीक है, कन कदड़ू यहाँ पर आपको जलप्रपात देखने को मिलता है। और एक कर करावेल, कर, कर करावले, ठीक है, कर करावल है, कर करावले नहीं है, कर करावल। तो चूवन, कन कदड़ू और कर करावल, एक बार आराम से इन तीनों को देखिएगा जलप्रपात को, खास करके ये जो कर करावल और ये कंद कंदड़ू है, ठीक है, कन कदड़ू, इन दोनों जलप्रपात को, वाटरफॉल को ध्यान से देखिएगा। इसमें आपको एक बार देखने के बाद आपको इतना अच्छा लगेगा कि इतनी हाइट, कितनी चौड़ाई और कितना अच्छा दृश्य है यहाँ पर। तो ये सब चीज़ें थोड़ी सी सर्च करके, एक बार आप सर्च करके गूगल पे भी देखेंगे तो आपको उस जगह की फील आएगी। वो जगह सिर्फ एग्जाम पर्सपेक्टिव से ही नहीं, अगर मान लीजिए आप मेंस के बाद इंटरव्यू में भी जाते हैं, आपसे कुछ भी ऐसे पूछ भी लिया जाता है तो भी आप इसका जवाब दे पाएंगे, वो चीज़ें आपके जहन में रहेंगी, ठीक है। चलिए ये तो जलप्रपात हमने देख लिया जो ललितपुर में हमें देखने को मिलता है। अब ललितपुर में जो आर्ट एंड कल्चर के हिसाब से भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ये मेंस में भी बन सकता है कि दशावतार मंदिर के बारे में आपसे पूछ सकते हैं। और आपने यूपीएससी या बाकी पेपर में भी देखा होगा कि दशावतार मंदिर का हमेशा जिक्र होता है, आर्ट एंड कल्चर में भी जिक्र होता है।
तो दशावतार मंदिर है क्या? गुप्त काल में लगभग 400 से 500 ईस्वी में इसे बनाया गया था गुप्त शासकों द्वारा। और गुप्त काल में जो दशावतार आप मंदिर देख रहे हैं, दस अवतार नाम से ही लग रहा है कि भगवान विष्णु के दस अवतारों के बारे में इसमें बताया गया होगा। तो ये मंदिर ये मंदिर किसके लिए होगा डेडिकेटेड? ये मंदिर डेडिकेटेड है भगवान विष्णु के लिए, उनको समर्पित है। अच्छा, इस मंदिर की खास बात क्या है? ये मंदिर जब हम आर्ट एंड कल्चर में पढ़ते हैं तो इसे पंचायतन स्टाइल की तरह कहते हैं कि पंचायतन शैली के हिसाब से ये मंदिर बना है। पंचायतन में नाम से ही लग रहा है कि ये पांच कुछ बातें होंगी। तो मान लीजिए ये आपका मुख्य मंदिर है यहाँ बीच में, और चार जो आपके कोने हैं वहाँ पे कुछ मंदिर हैं। तो चार कोने में चार मंदिर बन गया, मुख्य जग बीच के मुख्य बीच के जगह पे मुख्य मंदिर बन गया। तो इस तरीके से देखिए आपको पांच मंदिर देखने को मिल रहे हैं। तो अगर आप ऊपर से भी देखेंगे तो चार कोने में चार मंदिर और बीच में आपको देखने को मिलेगा मुख्य मंदिर। ये पंचायतन स्टाइल ऑफ टेम्पल है, यानी पंचायतन शैली है मंदिर का। और ये आपको ललितपुर में दशावतार मंदिर देखने को मिलता है। तो अगर मंदिर के साथ ही जिले का नाम आपसे पूछ देगा यूपी जीके के नाम पे क्वेश्चन में, चाहे इलाहाबाद हाईकोर्ट में दीजिए एग्जाम, चाहे आर ओ आर ओ में दीजिए, तो आप डायरेक्ट इसको समझ सकते हैं कि अच्छा ये दशावतार मंदिर हमारा कहाँ पर है, ललितपुर में है। अब दशावतार मंदिर जो है वो बेतवा के किनारे है। तो देखिए बेतवा नदी जो हम ऐसे देख रहे हैं कि ललितपुर से जा रही है, ललितपुर के बाद झांसी, झांसी शहर खुद बेतवा नदी के किनारे बसा है, और ये यहाँ से ऐसे हमीरपुर घूमी और हमीरपुर में ये जाके यमुना से मिल जाती है, संगम हो जाता है। तो बेतवा नदी यहाँ से ऐसे होते हुए जा रही है। अच्छा, उसके बाद इसमें यहाँ पर ही आप देखेंगे दशावतार, ये एक्चुअली आपको देवगढ़, देवघर एक गांव है, देवगढ़ एक जगह है ललितपुर में, वहाँ पर आपको ये दशावतार मंदिर, उसके अलावा आपको जैन मंदिरों के भी बहुत सारे यहाँ पे मंदिर देखने को मिलेंगे। दशावतार के बगल में आपको देवगढ़ में ही देखने को मिलेगा। एक और ख़ास बात जैन मंदिर के बारे में जब हमने बात उठाई दिया है, तो जैन मंदिरों के अवशेष आपको देखने को मिलते हैं ललितपुर में। एक गांव है समझ लीजिए, उसका नाम है सिरोनी खुर्द। सिरोनी खुर्द में आपको जैन मंदिरों के अवशेष देखने को मिलेंगे। अगर आप नेट पे भी सर्च करेंगे तो सन सत्रह सौ, अठारह सौ ईस्वी, अठारह सौ ईस्वी, साढ़े अठारह सौ के आसपास के समय का फोटो जो है आपको देखने को मिल जाएगा। और लेटेस्ट फोटो शायद कम ही देखने को मिलेगा, लेकिन आपको ये देखने को मिलेगा कि बहुत सारे जैन मंदिर के अवशेष वहाँ पे मौजूद हैं। अगर इस तरीके से भी आपसे कभी कठिन क्वेश्चन बना के पूछ ले तो उसका आंसर है सिरोनी खुर्द, कहाँ? ललितपुर में। एक और आपको देखने को मिलेगा, देखिए ये किला है, ये है आपका बाला बेहट का किला। ये बाला बेहट का जो किला है ये भी आपको देखने को मिलेगा ललितपुर में, और इसको मराठा सेनापति श्री गंगाधर जी ने बनवाया था। तो अगर आप थोड़ा सा हिस्ट्री में और जाना चाहते हैं तो एक दो तीन लाइनें और इसके बारे में सर्च करके आप देख सकते हैं इनके बारे में कि गंगाधर जी कौन थे, कब थे मराठा के सेनापति। वरना आप इसको इतना भी समझ सकते हैं कि ये जो आपका बाला बेहट का किला है, ये बाला बेहट का किला मराठा सेनापति गंगाधर जी ने बनवाया था, कहाँ पे? ललितपुर में। ठीक है।
उसके अलावा कुछ और भी हम इम्पॉर्टेंट जगह को देख लेते हैं जो ललितपुर में आपको देखने को मिलता है। एक यहाँ पर आपको दुधई नगर देखने को मिलेगा। ये दुधई नगर जो है ये रामसागर तालाब है, वहाँ पे उसके समीप ये दुधई नगर बसाया गया था। बहुत ही अच्छा आपको किले के साथ ये सब जगह देखने को मिलेगा। नेट पे एक बार सर्च करिएगा, दो दो मिनट लगेगा, लेकिन इस पूरे एरिया को आप घर बैठे बैठे एक फील कर सकते हैं कि इतने बेहतरीन बेहतरीन जगह हमारे बुंदेलखंड में मिलता है। जबकि ललितपुर के नाम पे हम सिर्फ ये समझते हैं कि वहाँ यूरेनियम मिलता है या एक दो चीज़ें हमें पता होंगी, लेकिन यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पे कितने अच्छे अच्छे किले और यहाँ पे कितने अच्छे आपको जलप्रपात और कितने कुछ जानने को चीज़ें मिल रही हैं। उसके बाद एक आपको और किला इंपॉर्टेंट है देखने के लिए, वो है ताल बेहट का किला, ठीक है। ताल बेहट किला इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जब हम अठारह सौ सत्तावन की बात करेंगे तो यहाँ पे राजा मर्दन सिंह जी थे। राजा मर्दन सिंह जी यहाँ पे उन्होंने बड़ी बेहतरीन तरीके से अठारह सौ सत्तावन में लड़ाई की थी। तो हम झांसी के बारे में तो कितना कुछ जानते हैं, लेकिन ललितपुर के बारे में हमें नहीं पता चलता है कि वहाँ पर भी कितनी बेहतरीन तरीके से वहाँ उस समय राजा हुए, जो न केवल अंग्रेज़ों के पहले बल्कि अंग्रेज़ों के समय में भी उन्होंने मजबूती से लोहा लिया था। तो ये हमें ललितपुर के बारे में जानने को मिला इतना। अच्छा, ललितपुर के बारे में एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि फिर देखिए बेतवा नदी, बेतवा नदी पीछा नहीं छोड़ेगी जब भी आप बात करेंगे ललितपुर, झांसी और हमीरपुर की। तो बेतवा नदी पे, ये बेतवा नदी पे ही आपका बना हुआ है। चलिए यहाँ पे आप पूछने मतलब क्या है, ये तो लिख ही दिया है मैंने। तो बेतवा नदी पे आपका माता टीला बांध है। अब ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है कि माता टीला डैम किस नदी पर है, माता टीला बांध किस नदी पर है, तो ये बेतवा नदी पर है। और अगर जिला पूछ देगा तो ललितपुर इसका आंसर हो जाएगा। तो ये आपका ललितपुर कंप्लीट हो गया, ये आपका झांसी कंप्लीट हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं, अब हम समझते हैं चित्रकूट को। चित्रकूट अपने चित्रकूट धाम के लिए मशहूर है। चौदह वर्षों का जो वनवास था भगवान श्री राम, भगवान श्री लक्ष्मण और माता सीता का, उसमें से ग्यारह वर्ष उन लोगों ने, उन्होंने यहीं बिताया था, ठीक है। अब देखिए जो ये चित्रकूट में आप अक्सर एक फेमस पहाड़ है, हिल है, उसका नाम है कामदगिरी पर्वत। गिरी का मतलब ही पर्वत होता है, तो कामदगिरी हिल आपको पर्वत देखने को मिलेगा। कामदगिरी पर्वत जो है वो इसलिए भी खास है क्योंकि यहाँ पर भगवान श्री राम, भगवान लक्ष्मण और माता सीता ने समय बिताया था। और कामदगिरी एक आप ज्योग्राफी के भी हिसाब से ऐसे याद रखिएगा कि यहाँ से विंध्य की पहाड़ी का कुछ हिस्सा टच होता है, तो ये विंध्य पर्वत का ही हिस्सा है कामदगिरी पर्वत, ठीक है। अगर आपको कभी वो स्टेटमेंट में भी दे दे कि कामदगिरी पर्वत जो आपका चित्रकूट में पाया जाता है वो विंध्य पर्वत का हिस्सा है, तो ये आंसर सही होगा। अच्छा, कामदगिरी में आप देखेंगे तो इसका मतलब है कि वो गिरी, वो पर्वत जो आपके इच्छा, काम को पूरा करे, ठीक है, जो आपकी इच्छाएं उनको पूरा करे, उस पर्वत का नाम कामदगिरी पर्वत है।
अच्छा, चित्रकूट के बारे में ये इंपॉर्टेंट चीज़ हो गया। लेकिन एक बात याद रखिएगा, चित्रकूट वाटरफॉल, चित्रकूट जलप्रपात जब कभी भी आप पढ़ेंगे तो वो इंद्रावती नदी होगा, उसका आंसर वो छत्तीसगढ़ में मिलता है। ठीक है, छत्तीसगढ़ में इंद्रावती नदी के ऊपर चित्रकूट वाटरफॉल है। तो यहाँ से कंफ्यूज मत हो जाइएगा कि कभी चित्रकूट के बारे में हमने पढ़ लिया और चित्रकूट जलप्रपात कहाँ पर है तो आपने झटके में चित्रकूट यूपी मार दिया। उसका आंसर इंद्रावती नदी होगा जो कि छत्तीसगढ़ में है। अब हम यहाँ पर एक छोटा सा और हमें इंफॉर्मेशन देखने की जरूरत है। हमीरपुर में दो पॉइंट देखना है। एक तो मैंने आपको बताया कि बेतवा नदी जब यहाँ से आपका ललितपुर, झांसी और हमीरपुर तक आती है तो यहाँ पे यमुना नदी के साथ संगम हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर मेहर बाबा जी हैं, मेहर बाबा जी का मंदिर है, उन्होंने जहाँ पे देह त्याग किया था वहीं पर एक मंदिर भी बनाया गया था। मेहर बाबा जी के बारे में आप नेट पे भी सर्च करके पढ़ सकते हैं। तो मान लीजिए कभी उन्होंने टफ क्वेश्चन बनाने के लिए uppsc ने भूले भटके पूछ भी लिया था कि मेहर बाबा का मंदिर कहाँ पर है, तो इसका आंसर हो जाएगा हमीरपुर। अब नेक्स्ट वीडियो में हम जालौन के बारे में देखेंगे, महोबा के बारे में देखेंगे, बांदा के बारे में देखेंगे और लगभग लगभग जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये कवर हो गई। फिर भी अगर कुछ रहता है तो यूपी का जब हम साथ में मैप लेके अब अलग-अलग जब चीज़ों को हम उसमें कवर करते हुए चलेंगे तो वहाँ पर भी ये कवर हो जाएगा। लेकिन फिर भी काफ़ी कुछ आपको एक्स्ट्रा जानने को मिला होगा और आप थोड़ा-थोड़ा दो-दो मिनट इन सभी पे सर्च कर लेंगे जो भी आपको इंपॉर्टेंट लगे तो बहुत अच्छा लगेगा। ये दो सवाल जो मैंने आपसे पूछा है उसका जवाब कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। तो ये हमारा लगभग कंप्लीट होता है बुंदेलखंड को लेके पहला वीडियो। नेक्स्ट वीडियो बुंदेलखंड में हम बाकी जिलों के साथ मिलते हैं, उसके बाद फिर आगे यूपी जीके सीरीज़ में हम अपना बढ़ते रहेंगे। अच्छे से पढ़ते रहिए। आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।